आज मैं आपको बताऊँगी घी bnane ka shi tarika. घी तो बहुत लोग बनाते हैं, बट जो सही तरीका है वो उस तरीके से नहीं बल्कि कुछ और ही तरीके से बनाते हैं। जिस तरीके से आज मैं आपको बताऊँगी उससे आपका जो घी है उसमें आपको कोई कलर वगैरह डालने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उससे जो है घी की मात्रा होगी वो भी ज़्यादा बढ़ेगी। घी को बनाना बहुत ज़्यादा आसान होता है, बट कुछ तरीके होते हैं उसको बनाने के भी। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ऑन ज़रूर करिएगा और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिए अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो। तो घी bnane के लिए सबसे पहले आपको चाहिए मलाई। यहाँ पर जो मैं मलाई ले रही हूँ ये है एक हफ्ते की रखी हुई मलाई। मलाई वही होती है जो दूध को उबालने के बाद ऊपर से लग जाती है। उसे ही मैंने सात दिन तक ऐसे स्टोर करा था एक बर्तन में। आज मैं इसका घी bnane की प्रोसेस आपको बता रही हूँ। तो आप मलाई कितने दिन की भी ले सकते हैं, पंद्रह दिन की, बीस दिन की। ध्यान रखिएगा जो मलाई आप रोज़ इकट्ठा कर रहे हैं उसे निकाल के हाथों हाथ फ्रिज में रख दीजिए, जिससे उसमें स्मेल भी नहीं आएगी और वो सही रहेगी। तो यहाँ पर मैंने ठंडी मलाई ली हुई है, इसके लिए आपको ठंडी मलाई लेनी है और हाथों से ऐसे ही लगातार उसे फेंटते रहना है जब तक वो ऐसे ना हो जाए। जब आप उसे हाथों से ऐसे फेंटते रहेंगे तो उसका मक्खन खुद निकल जाएगा और जो उसका पानी है वो उससे अलग हो जाएगा। तो यहाँ पर इसको फेंटने की कोई टाइमिंग नहीं है क्योंकि हर कोई मलाई अलग-अलग होती है। फिर भी मुझे अप्रॉक्स दस मिनट लगे इसको फेंटते हुए और उसके बाद से ही इसमें हल्का-हल्का पानी निकलने लग गया है। जैसे आप देख रहे हैं अभी ये बहुत ज़्यादा स्मूथ हो गई है। तो ऐसी वाली हमें स्टेज चाहिए होती है, इसी स्टेज तक हमने इसको फेंटते रहना है। अभी और फेंटेंगे क्योंकि अभी इसमें और ज़्यादा प्रोसेस करनी है। बस इसमें जो मेन प्रोसेस है वो है फेंटना। कितने लोग क्या करते हैं कि मलाई को निकालते हैं और ऐसे ही उसे गैस पे चढ़ा देते हैं, जिससे घी की क्वांटिटी कम हो जाती है। और अभी आप जैसे देख रहे हैं इसने सारा पानी अपना छोड़ दिया है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि इतना सारा पानी कहाँ से आया है, मैंने तो पानी डाला नहीं था। जब आप मलाई को निकालते हैं तो उसमें कुछ दूध भी चले जाता है निकालते टाइम, तो उस वजह से ये पानी आ जाता है। और ये देखिए मक्खन अलग हो गया है। तो अब हम थोड़ा मक्खन को वॉश कर लेते हैं। इसी में हम इसे वॉश करेंगे ताकि और इसमें जो पानी होगा वो अच्छे से निकल जाए और जो हमारा मक्खन हो वो बहुत ही ज़्यादा स्मूथ और सॉफ्ट हो और अच्छा निकले हमारा मक्खन। तो ऐसे ही आपको इसको धो लेना है अच्छे से और फिर आपको ये पानी को एक दूसरे बर्तन में निकाल लेना है और फिर आप यही प्रोसेस एक बार और कर लीजिए। इससे क्या होगा कि मक्खन और ज़्यादा अच्छे से साफ़ हो जाएगा।
और कोई ज़्यादा मोटिव नहीं है इसको धोने का, बस यही मोटिव है कि अच्छे से मक्खन साफ़ हो। बस इसके पानी को भी दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर देंगे। और ये देखिए कितना ज़्यादा मक्खन निकला हुआ है। देखने में ही इतना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। मैंने तो थोड़ा सा खा भी लिया था क्योंकि मुझे मक्खन बहुत ज़्यादा पसंद है। अगर आप इसका घी नहीं मक्खन बनाना चाहते हैं या कोई कृष्ण भगवान जी के लिए, वो भी इस वीडियो को देख सकता है। तो मैंने इसे चूल्हे पे चढ़ा दिया है। आप गैस में हाई फ्लेम पे इसको ऐसे ही चढ़ा सकते हैं, क्योंकि आज मम्मी ने बोला कि चूल्हे पे इसको बनाते हैं। तो प्रोसेस तो सेम है। आप किसी में भी बनाए, चाहे चूल्हे पे या फिर गैस पे। आपको इसको ऐसे ही रख देना है और एक पनिया की हेल्प से आपको जो मक्खन है उसे नीचे की तरफ़ को पिघलाने की कोशिश करनी है मेनली। तो जैसे ही आपका मक्खन पिघल जाएगा, उसके बाद से इसमें साइड साइड से उबाल आने लगेगा। तो आपको ना पनिये को चलाते रहना है लगातार, जिससे ना वो कढ़ाई से निकल के बाहर ना गिरे। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसमें साइड साइड से छोटे छोटे दाने जैसे आपको दिख रहे होंगे। तो अब ना हमारा जो घी है वो बनने लगा है हल्का हल्का। तो आपको गैस की फ्लेम को हाई रखना है अभी और इसको चलाते रहना है जिससे घी बन जाए। इसको बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। बस जो इसकी मेन प्रोसेस है वो है मलाई को फेंटना। मलाई को फेंटने में आपका टाइम लगेगा क्योंकि उसकी मेन प्रोसेस वही है, उससे ही आपका जो घी है उसकी क्वांटिटी बढ़ेगी और जो घी है वो बहुत ही अच्छे से निकल के आएगा। तो हल्का हल्का जैसे आप देख रहे हैं ना, ये हल्का हल्का रेड हो गया है और दिख रहा होगा घी अलग ही निकलने लग गया है। तो अब आपको जैसे मैं कर रही हूँ ना, ऊपर से इसको ऐसे ही करना है, जैसे चाय वाले भैया करते हैं ना चाय को, वैसे ही आपको घी को करना है। तो अब जो हमारा घी है वो बन के रेडी हो गया है, क्योंकि इसमें साइड से हल्की हल्की रेडनेस दिखने लग गई है। अब हम इसको निकाल देंगे। ये देखिए, जो मैं आपसे बोल रही थी ना रेड रेड, वो ये दिख रहा है आपको। तो अब आपको एक छन्नी की सहायता से किसी एक बर्तन में इसको निकाल लेना है। पहले कढ़ाई में साइड से ऐसे इसको निकाल लीजिए ताकि अच्छे से एक दूसरे से मिल जाए। और अब आपको एक कटोरी में या किसी और बर्तन में छन्नी को रखना है और ऐसे इसको ट्रांसफ़र कर लेना है। इससे क्या होगा, जो घी है वो नीचे आ जाएगा और जो एक्स्ट्रा पार्ट है यानी कि रेड रेड वाला पार्ट इसमें से निकलता है वो ऊपर रह जाएगा। और ये वाली जो प्रोसेस होती है ना, ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, क्योंकि जब आप छन्नी से ऐसे घी नीचे को गिर रहा है ना, वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और आप देख सकते हैं ये कितनी ज़्यादा क्वांटिटी पे बना हुआ है। तो अगर आप इस तरीके से घी को बनाएँगे ना, तो आपकी जो घी की क्वांटिटी है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी रहेगी। और मैंने इसमें कोई कलर वगैरह नहीं मिलाया है, क्योंकि ये गाय की मलाई है। लास्ट में जो ये रेड वाला निकलता है ना, इसमें आप चीनी मिक्स करके इसको ज़रूर से खाइएगा, बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। हम कभी इसको वेस्ट नहीं करते हैं, कितने लोग वेस्ट करते हैं। तो ये देखो हमारा घी निकल के रेडी हो गया है, कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है ना। और ये देखिए इसका नेचुरल कलर, मैंने इसमें कोई भी फूड कलर वगैरह नहीं ऐड किया था। कितने लोग हल्दी भी ऐड करते हैं, बट क्योंकि ये गाय की मलाई थी इसलिए ही इसका नेचुरल कलर आया है। अगर आप भैंस की मलाई लेते हैं तो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि घी तो घी है यार, उसमें आपको कोई कलर वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है। उससे तो वो इनप्योर घी बन जाएगा, आपको प्योर घी खाना चाहिए। तो यही था घी बनाने का आसान तरीका। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। औरों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा इस वीडियो को। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी मेरी नई वीडियोस आए आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.